मेरा जो सबसे बड़ा कंसर्ण है आयस केपी आयस आयस खुरासान पाकिस्तान से ओरिजन होकर अफगानिस्तान में कहा गया और उसके कई सारी शाखाएं अब भारत में ट्रेस आउट हो रही हैं वो रूट्स जमा रहा है क्या ये कॉज आफ कंसर्ण नहीं है खासकर एक ऐसे हैं के लिए जो वर्ग कहीं नक ही अगर मैं अगर आप इसको मिसिंडेस्टान्ड ना करें उस बड़ को लेकर कहीं नक ही इक मन में सबके यह कि इसको अपलिफट करना जिए ओपर लाना है देखे हम मैं जिस पोडिशन में बैठा हूँ जहां हूँ मैं इस वक्त आपके सामने मेरे लिए सिवाए एक बात कहने के दूसरी बात कहने का मौका नहीं है वो एक ही बात है वो यह है कि इंडिया के मुसल्मान को हम अपने जीते जी गलत रास्ते पर नहीं जा वो फला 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 दस बीस और्गनाइडिशनों का आप नाम ले देंगे उसके साथ साथ यह जो सेंस आफ एलिएशन है यह भी एक रीजन हो सकता है सेंस वाइशन से मतलब एक खास महोल पैदा किया जा रहा है कौन कर रहे हैं लोग कर रहे हैं रोज़ाना ऐसे इंसिडेंट्स हो रहे हैं आप एक बात समझेए अगर कोई आदमी हमारे पेगंबर को गाली दे सीदे सीदे गाली दे और मैं उसके खिलाफ मैं उसके खिलाफ एफ़ाइएर करने की कोशिश करूँ यह मेरा फंडमेंटल राइट है एबसलूटली मैं इस से महरूम किया जा रहा हूँ कोई एक्जामपल है आपके मेरा अपना खुद का है क्या बात कर रहा है मैंने कर रखी FIR करने के लिए दे रखा है और इसको पांच महीने गुजर गए हैं कहां पर है कहां का हुआ ये इंसिडेंट देली का है FIR को इंटर्टेन नहीं किया जा रहा है दिल्ली में जिया अब आप ये बताईए कि ऐसी सिचुएशन में क्या होगा मुझे बतादी चाहिए ये तो बहुत चिंता जनक बताने हैं यही हो रहा है मैंने FIR की की विए उन्हें रिसीव करके दे दिया FIR नहीं किया कंप्लेंट ले लिए उसको कंप्लेंट बना दिया FIR को कंप्लेंट बना दिया दिल्ली पुलिस ने, मेरे एडिये के SHO ने, जहां मेरा ओफिस है, जमीतिलमाहिंद का ओफिस है, दिल्ली पुलिस हेड़कोर्टर की नाक के नीचे बैठे हैं, वहां ऐसा होगा। और यह बहुत चिंता जनक थी, हमने लीडेशिप की बात की कि कोई लीडेशिप मुस्लिम कम्मुनिटी में से निकल के नहीं आ रही है, आपने उसको बहुत अच्छे से बैलेंस किया, कि वह उनी के अंदर ढूनते हैं, लेकिन मुझे एक बात बताईए, अगर मुस्लिम कम्म क्मेनिटी पिछडी हुई है, तो उसके लिए जिम्मेदार क्या वो खुद नहीं है, जैसा कि सच्चर कम्मुनिटी में दोजार पांच छे में का गया था, हन्डेट पर सेंट, पहली जिम्मेदारी मुसल्मानों की होती है और पहली जिम्मेदारी मुसलिम Alorsânájस की होती है और पहली जिम्मेदारी मुसलिम लीडर्शिप की होती है चाहे वो हमारे जैसे चोटे वरकर ही कुण अ मतलब मुझे कोई शौक नहीं है डेटा शेयर करने का लेकिन मैं हिरान हो गया एक चीज़ देखकर 2011 के सेंसस में इस देश में 3,70,000 भिकारियों में से वन फोर्थ हर एक मुस्लिम है मैं पढ़के हिरान हो गया कि जब सच्चर कमिटी की रिपोर्ट आई थी तो I.S. I.P.S. आफिसस थी परसेंट थे सर्वाइवल में पहले डिकेट पहले दो डिकेट तो सफाई देने में गुज़रे यह हमने पाकिस्तान नहीं बनाया है मुसल्मान रेस्पाइब इस देश के राश्टपती अप राश्टपती गवर्नर चीफ इन्फोमेशन आफिसर यह सारी बहुत मिसाले हैं देखिए मैं इससे भी बड़ी मिसाल दूँगा आपको इस देश के लोगों ने एपीजे कलाम को जो महबबत दी क्या किसी दूसरे साइंटिस्ट को ऐसी महबबत मिली है सर जब निकल के आएगा तो मिलेगी भी मैं दूसरी बात कह रहा हूँ इस मिल्क में बहुत सारे अच्छे-च्छे साइंटिस्ट हुआ है उसी में कलाम साब भी है लेकिन कलाम साब के साथ लोगों ने जो महबबत का मामला किया वो किसी दूसरे के साथ नहीं किया आप समझ लीजे इस बात को यहां के लोगों की यह खुसूसियत है कि अगर कोई अच्छा काम करेगा और अगर वो मुसल्मान होगा मेरे जैसा आदमी होगा तो उसको दूसरों से ज़ादा मौक है और अपर्चिनिटी मिलेंगी यह ठीक है लेकिन इसी के साथ खराबी भी हो रही है किसी खराबी को एड्रेस करने का मतलब यह है कि अच्छाईयों को इग्नोर किया जा रहा है प्लीज मिसंडेश्टेंड मत कीचे मैं बात कहा करता हूँ आज मौका नहीं है उसके कहने का ऐसे हालात हैं लेकिन फिर भी कह देता हूँ लेकिन उसके आगे बहुत सारे इफिन बट लगे वे हैं वो यह है कि इस पूरे इंडियन सब कॉंटिनेंट को आज भी आप देख लीजे आज भी आप देख लीजे तो मुसल्मान इंडिया का किसी भी परोसी मुल्क से खराब हाल में नहीं है अच्छे ही हाल में एक सिकिन बसे इंडियन लेकिन इसके साथ बस एक वो नहीं लगाऊंगा तो घलत होगा आज मुसल्मान की इस सिचुएशन को चेंज करने की कोशिश की जा रही है वो छुटे छुटे इंसिडेंट है उनको ठीक से अगर डील नहीं किया जाएगा तो जो बहुत कुछ आचीव हुआ है उसमें हम उन चीजों को लूज करते चाहेँए मदी साब आपने जो बात कही है इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैं इसको समप दो चीजों से करना चाहूंगा पहली चीज कि जब जस्टिस की जा रही है तो उसमें पाश्यालिटी नहीं होनी चाहिए जो इन्होंने कहा वो एकदम सही है दूसरा मुस्लिम लीडर्शिप में एक वैक्यूम है और उसको एग्नोर नहीं किया जा सकता और किसी ना किसी को बहार निकल कर आना पड़ेगा वनना सेट ओफ रॉंग चॉइसे होती जाएंगी